इस वीडियो हम डिस्कस करने वाले है स्पेशल डेटा डिसेमिनेशन स्टेंडर्ड इस डेटा प्रसार मालक तो दोनों ही लैंगुज में हम इसे डिस्कस करेंगे चोटा सा टॉपिक है तो चली स्टार्ट करते हैं तो इमफ ने जो कुछ स्टैप्स लिए थे किन के लिए जो उसके मेंबर कंट्री हैं किस लिए ट्रांसपरेंसी और ओपनेस जो जिसमें इंक्लूड भई ये वॉलेंटरी डिसीमिनेशन है बई स्वचिक है कि जो कंट्री जो इसकी मेंबर कंट्री हैं जो क्या करना चाहती है इकनॉमिक और फाइनेशल डेटा किसके सामने मदब ट्रांसपरेंसी आम जंता को जो है क्या करना चाहते हैं पब्लिश करना चाहते हैं तो जो प्रवाइट करना चाहते हैं अपने जो भी उनका एकनुमिक और फाइनेशल डेटा कि इसको पब्लिक को तो इसी लिए इसकी जो क्या करी गई थी स्थाबना की गई थी अब यहां GDDS भी स्टैब्लिश किया कि 97 में उन कंट्रीज के लिए जो लेस्ट डेवलब जिनके बास टेटिसकल सिस्टम था तो उनको लिए यह जी डीडियस बनाया गया ताकि वो एवेलुएट कर सके अपनी नीट्स को कि उनको क जो डेटा है उसको इंप्रूफ करने के लिए उनकी प्राइटीज को सेट करने के लिए 2012 में SDDS प्लस को क्रियेट किया जो एक अपट अयर था मिए डेटा स्टैंडर्ड का जो एक इनिशियेटिव था हल्प करने के लिए जो भी डेटा गैप सु एडेंटिफाई है उसमें बदद करने के लिए किसके दोरान जो भी ग्लोबर फाइनशिल क्राइसिस है उसके दोरान और 2015 में क्या लाया गया GDDS अगर हम बोले EGDDS को जो रिप्लेस करा जिसने GDDS को तो 95% से ज्यादा MF मेंबर जो कंट्री इस थी जिन्नोंने पाटिसिपेट करा किसमें EGDDS में SDDS प्लस में यह हिंदी मिडियम वाले स्टूडेंट देख सकते हैं ठीके स्क्रिंशोट ले लेना और कुछ समझाने का नहीं है बस डेटा से रिलेटी इस में यह हमाई बस लास स्लाइड है तो 20 डेटा केटिग्री जो है इसमें IMF ने कंसीडर करिए जो पब्लिश की जाती है जिसमें रिपोर्ट जो है कैप्चर करते हैं बेक नेशन की जो एकॉनमी खेलता है वो कैसी है जिसमें आपका नेशनल अकाउंट से जी डी पी जे ने इंक्लूड है प्रेडक्शन इंडिस इंप्लॉइमेंट है सेंट्रल गवर्मेंट ऑपरेशन है तो यह सब इसके अंद जितना आप से कबार हो सकता वो का आप करिये जितना मैं आप लोग की मदद कर सकती हूँ वो मैं करूंगी आई होप आपको एक क्लियर हो गया होगा अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक इट शेयर इट और सब्सक्राइब मैं चनल थैंक्यू